Hi everyone, कैसे हैं आप लोग? तो यह एक बहुत बड़ी news मेरे ख्याल से अब सारी चीज़े क्लियर हो गई होगी, अगर आपने J.E. Advance की साइट देखी होगी यार तो J.E. Advance की डेट जो है वो रिलीज हो चुकी है और मैं भी यही देख रहा था आप देख सकते हो, कि जो J.E. Advance की डेट है यार, वो होने वाली है संडे जुलाई तीन, आपका दो पेपर होगा, नौ से बारा, ढाई से साड़े पांच, और इसका जो यार रेजिस्ट्रेशन है, वो स्टार्ट होने वाला है आठ जून से, तो यार ये एकदम क्लियर करती है, J.E. Advance वालोंने, कि आप लोग का जो एक्जामनेशन है, J.E. Advance का तीन जुलाई को होने वाला है, तो इससे साफ क्लियर है कि पूरा जून तो आपको मिलेगा, ये J.E. Advance की तयारी करने के लिए याने कि एकदम साफ अप्लियर हो चुक है कि आपका दो अटेम्ट में पेपर होने वाला है, एक होगा आपका एप्रेल में बोड से पहले और एक बोड खतम होने के बाद में एंड में आपका एक्जामनेशन होने वाला है, जून आप करोगे जएई अडवांस की तयारी और तीन जुलाई को आपका जएई अडवांस इस बार होने वाला है, इस बार NTA और IAD वालों ने डिसाइड कर लिया है कि वो लोग जो कॉलेज का रिजम्शन है वो टाइम पर इस बार करने वाले हैं सो ये न्यूज सुन करके आपको कैसे लगा मेरे को कॉमेंट सेक्षन में ज़रू बताना, सो अब everything is clear दो अटेम्ट आफ जैई मेंस इन अपरेल एंड मही और उसके बाद जैई अडवांस तीन जुलाई को और उसके बाद हमारा रिजल्ट भी आजाएगा रिजल्ट की डेट भी मेरे ख्याल से आप दी है आपका रिजल्ट आएगा 18th of July को 18th of July को रिजल्ट आते ही 2-3 दिन में काउंसलिंग आपकी स्टार्ट हो जाएगी मेंको जल्दी से बताना क्या लगता है अब दो ही अटेम्ट होने वाले अप्रेल मही में गयाप अगर अभी नहीं है मेंको अपने thoughts जो है वो comment section में आप जल्दी से लिख करके बता दो Till then all the very best to everyone Bye Bye